My dear student, good morning, this is RC Singh. आज के इस वीडियो में देखेंगे dakshata abhyas 15। जी हाँ दोस्तों, इसके पहले के वीडियो में हमने अभ्यास 15D पूरा कंप्लीट कर दिया है। वह वीडियो आपको मिल जाएगी, आप लोग देख सकते हैं। अर्थात chapter 16 प्रायिकता अगर देखना है तब भी इसी वीडियो में आपको मिल जाएगा। अंत में dakshata abhyas 15 में जो 12 क्वेश्चन है, तो इस वीडियो में 6 क्वेश्चन आज बता देंगे और से लेकर के 12 तक नेक्स्ट वाली वीडियो में देखेंगे। और उसका भी जो है इसी वीडियो में आई बटन के रूप में और एंड स्क्रीन के रूप में वह वीडियो लग जाएगी, यानी कि इसका पार्ट 2 आप लोग देख सकते हैं। ठीक है अरे मित्रों, यह वीडियो बहुत ही खास होने वाला है, इसलिए बिना स्किप किए इस वीडियो को देखिएगा। जो लोग स्किप करके नहीं देखेंगे यह वीडियो, उनको माध्यिका निकालना आ जाएगा एक ही बार में, यह मैं गारंटी लेता हूं। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। देखिए, पहला क्वेश्चन लिखा गया है, निम्नलिखित आंकड़ों की माध्यिका ज्ञात कीजिए। हम आपको बता दें, जो क्वेश्चन हम लोग कर रहे हैं यह UP board class 8 की math है। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग आरोही क्रम में लिख लेते हैं। आरोही क्रम में लिखने के बाद ही माध्यिका ज्ञात की जा सकती है। तो देखो आरोही क्रम में कैसे लिखा जाता है, आइए देखते हैं। पहले देखिए, पहले का फर्स्ट वाला पार्ट लेने चल रहे हैं, पहले का फर्स्ट पार्ट। ठीक है, तो सबसे पहले इस क्वेश्चन को पहले वाले क्वेश्चन में लिख लेते हैं आरोही क्रम में लिखने पर। क्या लिखेंगे? सबसे पहले लिखेंगे आरोही क्रम में लिखने पर, आरोही क्रम में लिखने पर, आरोही क्रम में लिखने पर। सबसे पहले आरोही क्रम में मतलब सबसे छोटी संख्या, फिर उससे बड़ी संख्या, फिर उससे बड़ी संख्या, ऐसे होता है आरोही क्रम। तो बताइए इस संख्याओं में यानी 23, 20, 22, 19, 17, 22, 14, 16, 15 में सबसे छोटी संख्या क्या है? तो आप लोग बताओगे 14 है ना। तो सबसे पहले क्या लिखेंगे? 14 लिखेंगे, 14। ठीक है, 14 के बाद क्या है? 15, यानी कि 15 है, है ना। इसमें देख देख जो है संख्या लिखिए 15, यानी 14, फिर 15, फिर कितना 16, फिर कितना 17, फिर 17 के बाद क्या है? 18 नहीं ना, 19 है, 19, फिर 20 है, फिर 21 नहीं है, 22 है, 22, 22 कितनी बार है? दो बार है। देखिए एक 22 यहां पर, एक 22 यहां पर, तो इसे क्रम से लिखेंगे 22।
फिर कितना है, तेईस है, है ना। तो यहां पर लिख देते हैं तेईस। ये हमने संख्याएं क्रम से लिख लिया, इसी को बोलते हैं आरोही क्रम में हमने लिख लिया, ठीक है ना। आरोही क्रम में लिखने के बाद क्या करते हैं, संख्याओं को यानी पदों की संख्या हम लोग ज्ञात करते हैं कि कितने पद हैं, कितने टर्म हैं। देखोगे, गिनोगे one two three four five six seven eight nine, अर्थात नाइन क्या है, विषम संख्या है। तो यहां पर लिखिए आप जो है क्या लिखेंगे, यहां पर लिखिए साफ साफ कि यहां यहां पदों की संख्या, यहां पदों की संख्या, यहां पदों की संख्या बराबर कितना है, नौ है। नौ क्या है बताइए, विषम है, है ना। नौ क्या है, संख्या क्या है, विषम है। इसलिए माध्यिका कैसे निकालेंगे, आइए समझते हैं। अतः माध्यिका बराबर क्या हो जाएगा, इसलिए माध्यिका बराबर, माध्यिका बराबर फार्मूला क्या होता है, माध्यिका अगर जब जब संख्या विषम होता है तो इसके लिए एक फार्मूला होता है n plus one upon two, वे पदों का, वे पद का मान, वे पद का मान, है ना। ये क्या है, फार्मूला है। अब यहां पर n जो लिखा गया है, n क्या है, हम आपको बता दें n क्या है, n क्या है, पदों की संख्या है, यानी कि n का मान दिया गया है। संख्या क्या है यहां पर कोष्टक में आप लिख सकते हो n है, n का मान दिया गया है। n बराबर कितना है, नाइन है, ठीक है। तो इसलिए माध्यिका क्या हो जाएगा, इसलिए यहां पर माध्यिका बराबर क्या हो जाएगा, यहां पर n के जगह कितना रखेंगे, नाइन रखेंगे, है ना। तो नाइन प्लस वन अपान कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, है ना। तो यहां पर क्या हो जाएगा अब, वे पद का मान, पद का मान, ठीक है, ये हो गया। अब नौ एक कितना हो जाएगा, दस, है ना, दस बटे टू वे पद का मान। तो इसको हम लोग काट सकते हैं ना, चाहे एक लाइन बढ़ाना चाहो बढ़ा सकते हो, लेकिन हम यहाँ पर काट सकते हैं दो एक कम दो, इसको हम लोग काट सकते हैं। देखो दो एक कम दो, दो पंच कितना होता है, दस होता है। तो हम लोग लिख सकते हैं बराबर कितना, पांचवें पद का मान, है ना, पांचवें पद का मान। तो बताइए पांचवा पद क्या है, ये बताइए। चलिए गिनते हैं हम लोग, काउंट करते हैं पांचवा पद इसमें क्या है। देखिए यहां पर गिनते हैं एक दो तीन चार पांच, है ना। तो पांचवा पद क्या है आपका, उन्नीस है ना। तो उन्नीस क्या हो जाएगा आपका, राइट आंसर हो जाएगा, है ना। उन्नीस क्या हो जाएगा यहाँ पर, आंसर हो जाएगा। यहाँ पर क्या हो जाएगा आंसर आपका, उन्नीस हो जाएगा आंसर, ठीक है। तो ये उन्नीस क्या हो गया आपका, ये माध्यिका हो गई, ठीक है। ये क्या हो गई, माध्यिका हो गई, यही क्या है, आंसर है, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं हम लोग। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा गया है पहले का सेकंड पार्ट। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पहले का सेकंड पार्ट। तो सेकंड पार्ट में आप देखेंगे दो चार छह आठ दस ये सब क्या है, क्रम से दिया गया है, अर्थात आरोही क्रम में लिखा गया है ना। तो इन्हीं संख्याओं को पहले हम लोग लिख लेते हैं, ठीक है ना। इन्हीं संख्याओं को पहले क्या करते हैं हम लोग, लिख लेते हैं। संख्या कितना दिया गया है, दो चार छ आठ दस, फिर बारह चौदह सोलह अठारह, ये संख्याएं दी गई हैं जिनको हमको क्या करना है, माध्यिका निकालना है, है ना। तो यहाँ पर हम लोग पदों की संख्या ज्ञात करते हैं, कितना पद है इसमें। तो देखोगे दो चार, यानी कि काउंट करते हैं हम लोग एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, यहाँ पर पदों की संख्या क्या है, नौ है। तो लिख दीजिए यहाँ पर पदों की संख्या क्या है, यानी कि यहाँ पर लिख लीजिए ऐसे पदों की संख्या, पदों की संख्या यानी n बराबर कितना दिया गया है, नौ दिया गया है। नौ क्या है आपका, विषम है, है ना। नौ सम तो है नहीं, है क्या, विषम, तो ये विषम है। तो इसलिए अतः माध्यिका बराबर क्या हो जाएगा, इसके लिए फार्मूला क्या होता है, जब पदों की संख्या विषम रहता है तो इसके लिए फार्मूला क्या होता है, तो माध्यिका बराबर क्या होता है, फार्मूला माध्यिका बराबर क्या हो जाता है, n प्लस वन बटे टू वे पद का मान, है ना, वे पद का मान, ये फार्मूला है, ठीक है। n बराबर कितना है, नाइन है, तो यहां पर नौ रखेंगे, तो यहां पर नौ रखेंगे कितना हो जाएगा, nine plus one by two वे पद का मान वे पद का मान ये हो गया, है ना। अब देखिए नौ एक कितना हो जाएगा, दस, है ना, तो दस बटे में टू हो जाएगा। तो आप लोग इसको डिवाइड कर सकते हो, दो एक कम दो, दो पंच कितना हो जाएगा दस, यानी पांच बार गया। तो बराबर हम लोग लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं कि वे पद का मान, वे पद का मान, तो बराबर क्या लिख सकते हैं हम लोग, पांचवें पद का मान, पांचवें पद का मान। अब बताइए पांचवा पद क्या है, यहां पर आप लोग काउंट करोगे, यहां पर पांचवा पद बताइए क्या है, गिनोगे एक दो तीन चार पांच ना, तो पांचवा पद यही है ना, बोलिए एक दो तीन चार पांच, पांचवा पद यही है। अब देखो अगर वैसे भी देखोगे तो चार इधर चार इधर, यानी बीच में क्या हो गया, दस आ गया, तो दस ही क्या हो गया, माध्यिका हो गई ना। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, माध्यिका बराबर कितना लिखोगे आप, माध्यिका बराबर कितना लिखोगे, दस, है ना। दस क्या हो गया आपका, यही पर दस ही क्या हो जाएगा आपका, राइट आंसर हो जाएगा, है ना। यहीं पर क्या हो जाएगा, आंसर हो गया, ठीक है। आइए ले चलते हैं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन नंबर देखिए फर्स्ट सेकंड बता दिए हैं, फर्स्ट का थर्ड वाला पार्ट बताने चल रहे हैं। फर्स्ट का थर्ड पार्ट देखिए, फर्स्ट का थर्ड पार्ट, तो माध्यिका निकालने के लिए सबसे पहले क्या करते हैं हम लोग, जब संख्या क्रम से न लिखी गई हो तो क्रम से लिख लेते हैं, यानी आरोही क्रम में लिख लेते हैं। जब आरोही क्रम में लिखी गई संख्याएं हैं तो पहले इस संख्याओं को पहले आप लोग लिख लीजिए। संख्या क्या है, one two three four five six seven eight nine और टेन, है ना। दस तक संख्या दिखी गई है। अब इन संख्याओं को क्या करना है आपको, इन्हीं संख्याओं का माध्यिका ज्ञात करना है ना। अब यहां पर हम लोग काउंट करते हैं संख्या कितने हैं, दस हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस। यहां पर पदों की संख्या कितनी है, दस है। तो आप लोग जो है हल करने के लिए यहां पर लिख सकते हैं कि यहां, यहां पदों की संख्या, यहां पदों की संख्या संख्या n बराबर पदों की संख्या कितनी है, तो आप लोग बताओगे 10 संख्या है ना, 10 संख्याएं हैं। तो इसलिए माध्यिका बराबर, इसके लिए फार्मूला क्या लगेगा, जब संख्या क्या है, अब बताइए 10 क्या है, सम है, संख्या क्या है 10 क्या है, सम है, तो सम के लिए फार्मूला क्या होता है, आप लोग बताइए क्या होता है फार्मूला। तो माध्यिका आप लोग जानते हो, जब जो है संख्या है सम हो तो माध्यिका के लिए जो है फार्मूला लगता है, माध्यिका बराबर फार्मूला क्या होता है, एक बटे दो, एक बटे दो कोष्टक बंद, बड़े वाला कोष्टक शुरुआत होता है, यहां पर लिख तो लिखोगे एन बाई टू, यानी एन क्या है, जो भी संख्या है यहां पर दी गई है, एन बाई टू वे पद का मान है ना, वे पद का मान, पद का मान, ठीक है, plus plus n by two plus one वे पद का मान, वे पद का मान। ये क्या है, फार्मूला लिख दे रहे हैं अभी, ठीक है। जब संख्या सम हो तो इसके लिए फार्मूला यही लगता है, ठीक है। देखिए जहां पर आप लोग देख रहे हैं यन लिखा गया है ना, तो वहां पर यन बराबर कितना रखेंगे, 10 रखेंगे, क्योंकि पदों की संख्या कितना है, 10 है। तो यहाँ पर फार्मूला में क्या है, एक बटे दो, एक बटे दो, यन की जगह कितना रखेंगे, 10 रखेंगे, तो 10 बटे में कितना हो जाएगा, दो, दस बटे दो, यानी कि वे पद का मान, वे पद का मान प्लस प्लस यहां पर भी रखेंगे कितना, यहां पर भी रखेंगे कितना, 10, तो 10 बटे में टू प्लस वन वे पद का मान, वे पद का मान, ठीक है, डाटा कर दे रहे हैं, वे पद का मान। आप इसको हल करेंगे आगे तो लिखेंगे कितना, एक बटे में दो। अब इसको हम लोग काटेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पर कितना हो जाएगा, दो एक कम दो, दो पंच कितना हो जाएगा आपका, 10 हो जाएगा, है ना। अब यहाँ पर भी काटेंगे, दो एक कम दो, दो पंच कितना हो जाएगा, 10 हो जाएगा। तो यानी पांचवें पद का मान प्लस कितना हो जाएगा, 5 और प्लस एक कितना हो जाएगा, छठवें पद का मान, यानी पांचवें पद का मान और छठवें पद का मान, ठीक है। तो नेक्स्ट लाइन में यही लिखने चल रहे हैं, क्या लिखेंगे, पांचवें पद का मान, पांचवें पद का मान, पांचवें पद का मान प्लस क्या हो जाएगा, पांच कितना हो जाएगा, छह, तो छठवें पद का मान हो जाएगा, छठवें पद का मान, ठीक है। ये क्या है, आप देखिए पांचवा पद और छठवां पद इसमें क्या है बताइए। यहाँ पर देखिए पांचवा पद और छठवां पद क्या है, गिनो एक दो तीन चार पांच, पांचवा पद तो पांच है और छठवां पद कितना छह है। अब देखो यानी पांचवा पद का मान पांच है, छठवां पद का मान क्या है छह है। तो यहीं पर लिखेंगे हम लोग, क्या लिखेंगे, बराबर एक बटे दो, पांचवें पद का मान क्या है पांच है और छठवें पद का मान कितना है छह है, है ना। हो जाएगा यहाँ पर, यहाँ पर एक बटे में दो, एक बटे में दो, छह पांच कितना हो जाएगा, छह पांच ग्यारह हो जाएगा, है ना। छह पांच कितना हो जाएगा ग्यारह हो जाएगा। अब जब ये कोष्टक हटेगा बड़ा कोष्टक तो लग जाए क्या, गुणक चिन्ह लग जाएगा, तो ग्यारह ग्यारह ऊपर जाएगा कितना हो जाएगा बताइए, ऊपर चला जाएगा ग्यारह बटे में कितना हो जाएगा, ग्यारह बटे में दो हो जाएगा। जब दो से भाग करोगे, जब दो से भाग करोगे ग्यारह में दो पंचे दस कितनी बार गया, पांच बार गया, एक बचेगा दशमलव लगा दो, कितना हो जाएगा दो पंचे दस। तो आंसर इसका राइट आंसर क्या आएगा, फाइव पॉइंट फाइव, क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर हो जाएगा, है ना। यदि आपको समझ में आया हो, आप पहला क्वेश्चन हो गया पूरा, फर्स्ट सेकंड थर्ड। आप लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू लेते हैं। लिखा गया है निम्नलिखित सारणी से माध्यिका ज्ञात कीजिए। ये पद दिया गया है, ये बारंबारता दिया गया है। पद कितना है, चार है। ये चार की बारंबारता कितनी है, पांच है। सात की बारंबारता कितनी है, आठ है। दस की बारंबारता कितनी है, दस है। बारह की बारंबारता कितनी है, एक है। तो इसको क्या करना है, इसको जो है माध्यिका ज्ञात करना है, यानी सारणी से क्या करना है आपको, माध्यिका ज्ञात करना है। तो सारणी से माध्यिका कैसे ज्ञात करते हैं, तो इसके लिए सबसे पहले आपको एक सारणी बनाना पड़ेगा, जैसा कि आपको हमको दिखा दे रहे हैं, ऐसा एक आपको सारणी बनाना पड़ेगा। आप क्या करना पड़ेगा देखिएगा, ये जो पद दिया गया है पद, तो यहां पर लिखिए पद, ठीक है, यहां पर क्या लिखेंगे पद, ये हो गया पद हो गया। तो पदों की संख्या कितनी है, चार सात दस बारह। तो पदों की संख्या कितना कितना दिया गया है, चार सात दस बारह, ये पदों की संख्या दिया गया है। आप देखिए इसमें क्या दिया गया है, बारंबारता दिया गया है ना, तो ये क्या हो गया, ये क्या हो गया, बारंबारता है, ठीक है ना, ये क्या है, बारंबारता है, ठीक है, इसमें बारंबारता लिखी जाएगी। तो बारंबारता कितना कितना दिया गया है, पांच आठ दस एक, ठीक है। तो पहले इसको लिख लीजिए आप, क्या लिखेंगे, चार की बारंबारता कितनी है, पांच है, ये पांच आठ दस एक। अब जो यहां पर कॉलम एक दिख रहा है, यहां पर आपको संचयी बारंबारता लिखना पड़ेगा। क्या लिखना पड़ेगा, संचयी बारंबारता, ठीक है, यहां पर संचयी बारंबारता लिखी जाती है, संचयी बारंबारता।
ठीक है। अब देखिए संचयी बारंबारता कैसे लिखी जाती है। शुरुआत करते हैं बारंबारता से ही, यानी पहले की जो बारंबारता निकालेंगे, संचयी बारंबारता लिखेंगे तो यही हो जाएगा पांच है, तो यहाँ पर पांच हो गया। अब जो है क्या हो जाएगा, ऐसे बढ़ता जाए, यानी कि जो संख्या नेक्स्ट वाली होती है अब ये संख्या इस वाले संख्या में जुड़ती जाएगी, यानी आगे की जो संख्या आएगी जुड़ती जाएगी। तो पांच पहले से है, पांच प्लस कितना हो जाएगा आठ, है ना, तो ये हो जाएगा आठ पांच कितना हो जाएगा तेरह, तो यहाँ पर हम तेरह लिख दिए। अब यहाँ पर तेरह आएगा ना, तेरह प्लस कितना हो जाएगा यहाँ पर दस हो जाएगा, ठीक है ना, तेरह हो गया और प्लस कितना हो गया यहाँ पर दस हो गया, तो कितना हो जाएगा तेरह दस कितना हो जाएगा तेईस हो जाएगा, है ना। अब तेईस आ गया ना, तो यहाँ पर लिखेंगे कितना तेईस, तेईस और प्लस कितना है यहाँ पर एक है ना, तो यहाँ पर एक जुड़ जाएगा, कितना हो गया तेईस से कितना हो जाएगा चौबीस, ये हो गया आपका, ठीक है। अब क्या करते हैं, योग निकालते हैं। बारंबारता जो दिया रहता है इसी को योग निकालते हैं, ठीक है ना, योग निकालते हैं। तो यहाँ पर योग देखेंगे, यानी कि इसका बारंबारता का हम लोग योग देखेंगे तो जोड़ेंगे कितना हो जाएगा पांच एक छह दस छह सोलह, सोलह आठ कितना हो जाएगा आठ छह चौदह कितना हो जाएगा चौबीस हो जाएगा ना। तो यहाँ पर लिखेंगे कितना चौबीस, यानी कि यहाँ पर देखेंगे यन, यानी कि जो संख्या दी गई है, पदों की संख्या दी गई है, कितना दी गई है चौबीस दी गई है। यहाँ लिख दीजिए यहाँ पर कि यहाँ यन बराबर, यन बराबर कितना है चौबीस आया हुआ है। चौबीस क्या है आपका, चौबीस क्या है सम है, है ना, सम है। जब पदों की संख्या क्या होती है सम होती है, तो इसके लिए एक माध्यिका के लिए फार्मूला होता है, ठीक है ना। तो माध्यिका बराबर क्या हो जाएगा, तो इसके लिए माध्यिका निकालने के लिए फार्मूला होता है, जब संख्या पदों की संख्या जब सम आती है तो इसके लिए एक माध्यिका निकालने के लिए फार्मूला होता है। पहले उसको हम आपको लिख के बता देते हैं। देखिए एक बटे में दो, ठीक है, एक बटे में दो क्या होता है यन बाई टू वे पद का मान, वे पद का मान plus plus n by two plus one वे पद का मान, वे पद का मान, ठीक है, ये हो गया आपका। तो इसी फार्मूले में क्या रखना है आपको, ये जो है यन की जगह कितना रखना है आपको, यन, यन की जगह पे चौबीस रखना है, ठीक है। इसी फार्मूले में क्या रखना है, यन की जगह कितना रखना है ट्वेंटी फोर रखना है। तो ये हो जाएगा आपका एक बटे दो, जहां यन है वहां पर कितना रखेंगे चौबीस रखेंगे, तो चौबीस बटे में कितना हो जाएगा टू वे पद का मान, वे पद का मान प्लस यहाँ पर भी एन एन है ना, तो एन की जगह कितना रखेंगे, चौबीस रखेंगे, तो चौबीस प्लस बटे में कितना दो प्लस वन वे पद का मान, वे पद का मान, ठीक है, ये हो गया आपका। तो अब बताइए, अब इसको हम लोग काट सकते हैं ना, जब इसको हम लोग काटेंगे, इसको हम लोग काटेंगे दो एक कम दो दो, यानी बारह दूनी कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, बारह आ जाएगा, है ना। यहाँ पर भी कितना आ जाएगा, बारह आ जाएगा। तो देखिए बारहवें पद, बारहवें पद का मान और बारह कितना हो जाएगा, तेरह, तो बारहवें एक यानी कि बारह ये हो जाएगा और प्लस एक कितना हो जाएगा, बारह कितना तेरह, तेरहवें पद का मान ना। तो यहीं पर लिखेंगे हम लोग, क्या लिखेंगे, लिखेंगे बराबर एक बटे में दो, क्या लिखेंगे, बारहवें पद का मान, है ना, बारहवें पद का मान प्लस बारह कितना हो जाएगा, तेरह, तो तेरहवें पद का मान हो जाएगा, तेरहवें पद का मान, पद का मान, है ना, ये हो गया आपका। बारहवें पद का मान वही होगा जिसकी संचयी बारंबारता कितना होगा, तेरह होगा, क्योंकि देखिए अब ये बाउंड्री कितना है, पांच है ना, इसकी बार संचयी बारंबारता पांच है, यानी पांच तक ही रहेगा। पांच से जैसे ही आगे बढ़ा तो किसमें आ जाएगा, इस वाले पद में आ जाएगा। तो तेरहवां पद और बारहवां पद इसी में आएगा। तो देखिए तेरहवें पद का मान कितना दिया गया है, सात दिया गया है, और बारहवें पद का मान भी कितना दिया गया है, सात दिया गया है। अर्थात बारह और तेरह जो पद आएगा वो इसी में आएगा ना, तो इसका जो पद है वो कितना है, सात है। आपको दिख रहा है नहीं बताइए, बारहवें पद का मान भी सात होगा, अब तेरहवें पद का मान भी सात होगा, है ना। क्यों, रीजन क्या है, क्योंकि तेरहवां पद जो है, देखिए बाउंड्री क्या है आपका, पांच है, यहां तक पांच संख्या है। अब तेरह से ज्यादा कोई संख्या होती तो किसमें आ जाता, इस वाले पद में आ जाता है ना। तो बात समझ में आई नहीं आपको? तो तेरहवें पद का मान भी सात है और बारहवें पद का मान भी सात है। तो यहीं पर हम लोग लिखेंगे आगे, देखिए क्या लिखेंगे, बराबर एक बटे में कितना दो, बारहवें पद का मान कितना भी कितना है, सात है, और प्लस तेरहवें पद का मान भी कितना सात है। तो अब इसको हम लोग हल करेंगे, क्या करेंगे, एक बटे में दो रहेगा ये ये वाला, अब सात सात कितना हो जाएगा चौदह, अब ये क्या हो, हो जाएगा, ये बड़ा वाला कोष्टक हट जाएगा, क्या लग जाएगा, गुणक चिन्ह लग जाएगा, तो ये हो जाएगा चौदह। अब हम लोग इसको काट सकते हैं ना, तो दो से जब इसको काटोगे, जब दो से काटोगे दो एक कम दो दो सात कितना हो जाएगा चौदह हो जाएगा, है ना।
तो बराबर कितना लिखेंगे, बराबर क्या लिखेंगे, जो राइट आंसर आएगा वो कितना आएगा बताइए, बराबर जो राइट आंसर आएगा वो कितना आएगा बताइए, आएगा कितना, सात आएगा, है ना। यही क्या हो जाएगा, सात क्या हो जाएगा, यही आंसर हो जाएगा। ओके, यदि आपको ना समझ में आया हो तो वीडियो को एक बार पुनः देख लीजिएगा, निश्चित ही समझ में आएगा। क्वेश्चन है यूपी board class 8 का math का क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 3, निम्नलिखित सारणी में 40 शिक्षार्थियों की आयु वर्षों में दी गई है, माध्यिका ज्ञात कीजिए। ठीक है ना, ये सब क्या है, जो सारणी दी गई है इसे क्या करना है आपको, माध्यिका ज्ञात करना है। ठीक है, तो वह वर्षों में, ठीक है, अर्थात जो वर्ष दिया गया है ये शिक्षार्थियों की क्या है, संख्या है, ये वर्ष, ये क्या है, वर्ष दिया गया है, ये शिक्षार्थियों की संख्या है। अर्थात 10 वर्षों के जो शिक्षार्थियों की संख्या कितनी है, 4 है। 12 वर्ष के शिक्षार्थियों की संख्या कितनी है, 8 है। 14 वर्ष के शिक्षार्थियों की संख्या कितनी है, 12 है। 16 वर्ष के शिक्षार्थियों की संख्या कितनी है, 6 है। 18 वर्ष के शिक्षार्थियों की संख्या कितनी है, 10 है। तो अब इसकी क्या करना है, आपको माध्यिका निकालना है। तो माध्यिका कैसे निकालते हैं, आइए हम आपको विस्तार से समझाते हैं। तो माध्यिका निकालने के लिए सबसे पहले एक सारणी बनाना पड़ेगा आपको। ठीक है, तो कुछ इस तरीके से आपको क्या बनाना पड़ेगा, एक सारणी बनाना पड़ेगा। इस माध्यिका को निकालने के लिए एक सारणी बनाना पड़ेगा, जैसे कि आपको दिखा रहे हैं। यहां पर लिखेंगे वय, वय किसमें है, वर्षों में। ठीक है, वर्षों में। ठीक है, कितना कितना दिया गया है, 10, देखिए 10, 12, 14, 16, 18। तो इस वाले कॉलम को भर लेते हैं हम लोग, फिल कर लेते हैं। कितना कितना दिया गया है, 10, 12, 14, 16, 18। ठीक है, अब देखिए क्या करना पड़ेगा आपको, यहां पर शिक्षार्थियों की संख्या दी गई है तो इसको भी लिखना पड़ेगा आपको। यहां इस वाले कॉलम में, दूसरे वाले कॉलम में क्या लिखना पड़ेगा, शिक्षार्थियों की संख्या लिखना पड़ेगा। ठीक है, तो लिख लीजिए शिक्षार्थियों की संख्या। जो शिक्षार्थियों की संख्या दी गई है इसी को हम लोग बोलते हैं बारंबारता। क्या बोलते हैं इसको, बारंबारता बोलते हैं। इसी को हम लोग बोल सकते हैं बारंबारता। बारंबारता यानी शिक्षार्थियों की संख्या कितने दी गई है, 4, 8, 12, 6, 10। ठीक है, कितना कितना दिया गया है, 4, आठ बारह छ दस, ठीक है। आप देखिए क्या करना पड़ेगा, नेक्स्ट लाइन में आपको निकालना पड़ेगा संचयी बारंबारता, ठीक है। यहां पर क्या लिखना, क्या निकालना पड़ेगा आपको, संचयी बारंबारता, संचयी बारंबारता, संचयी बारंबारता, ठीक है। अब संचयी बारंबारता कैसे निकालते हैं, आइए हम आपको बताते हैं। देखिए जब ये बारंबारता जो दी गई होती है पहला वाला, इसे शुरुआत करते हैं, ये कितना हो जाएगा आपका चार। अब ये चार जो यहाँ पर जो रहेगा नेक्स्ट ये सब जितनी संख्या नीचे की आएगी अर्थात आगे की ओर आएगी क्या हो जाएगी, देखिए जो संख्या यहाँ पर लिखी जाएगी वही संख्या नेक्स्ट वाले पदों में जुड़ती जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर चार हो जाएगा, तो चार प्लस कितने हो जाएगा, यहाँ पर आठ लिखा गया तो आठ हो जाएगा, आठ चार कितना हो जाएगा आपका, ये बारह हो गया, है ना। अब बारह लिखी जाएगी यहाँ पर, बारह और प्लस ये पहले ये वाला बारह कितना हो जाएगा, बारह बारह कितना हो जाएगा, चौबीस हो गया, ठीक है। अब ये चौबीस है, पहले पहले साढ़े डी कितना चौबीस है, चौबीस और प्लस ये छः कितना हो जाएगा, चौबीस छः कितना हो जाएगा, तीस हो गया, है ना। अब ये तीस प्लस कितना हो जाएगा, ये वाला कितना हो जाएगा आपका दस। जैसे कि हमने पहले बता दिया कि आगे की ओर क्या होती जाती है, जुड़ती जाएगी, तो तीस दस कितना हो जाएगा आपका चालीस, है ना, ये हो गया। अब यहाँ जो बारंबारता दी गई होती है, जैसे कि हम आपको पहले बता दिए हैं, इसका योग निकालते हैं। क्या निकालते हैं हम लोग, इसका योग निकालते हैं। योग मतलब जोड़, इन सभी को जोड़ दीजिए आप, तो ये हो जाएगा, देखिए आठ चार बारह, बारह दो चौबीस, चौबीस छह तीस, तीस दस कितना हो जाएगा चालीस। तो यहाँ पर कितना लिखेंगे हम लोग, चालीस लिखेंगे। यहाँ पर अब लोग लिखेंगे, अब आगे क्या लिखेंगे देखिए ध्यान से, यहाँ यन बराबर, यन मतलब पदों की जो संख्या है वो कितनी आई है, चालीस आई है। चालीस है तो अर्थात कितना हो गई, पदों की संख्या क्या है, सम है। पदों की क्या, क्या संख्या क्या है, अर्थात पदों की संख्या क्या है, सम है। तो सम के लिए फार्मूला आपको हमने बताया था, है ना। अतः माध्यिका बराबर क्या हो जाएगा, अतः माध्यिका बराबर, अतः माध्यिका बराबर यानी माध्यिका बराबर क्या हो जाएगा, फार्मूला क्या होता है सम के लिए, एक बटे दो, एक बटे दो क्या होता है, एन बाई टू वे पद का मान, है ना, एन बाई टू वे पद का मान, पद का मान plus plus N by two plus one वे पद का मान, वे पद का मान।
ठीक है, ये क्या है आपका फार्मूला है, है ना। अब यन के जगह कितना रखेंगे बताइए, यन के जगह कितना रखेंगे, चालीस रखेंगे। तो इसको हल करेंगे आगे की ओर हम लोग, क्या लिखेंगे, एक बटे दो, एक बटे दो, यन के जगह लिखेंगे कितना चालीस, तो चालीस बटे में कितना टू ना, वे पद का मान, वे पद का मान। अब यहां पर भी लिखेंगे वही, यन का मान भी कितना हो जाएगा चालीस यहाँ पर, तो चालीस बटे में कितना दो प्लस वन वे पद का मान, वे पद का मान, है ना। बताइए ये हो गया ना इतना। अब बताइए अब इसको हम लोग काट सकते हैं ना, यहाँ पर तो साफ साफ दिख रहा है, कट जाएगा ना। देखो दो से काटेंगे, दो एक कम दो, दो दो हम सॉरी दो दो चार यानी बीस दूनी कितना हो जाएगा चालीस हो जाएगा। ये कि दो दो से भाग करेंगे चालीस में तो बीस बार जाएगा। अब यहाँ पर भी दो से भाग करेंगे कितना चालीस में तो बीस बार जाएगा, यानी कि क्या हो जाएगा बीसवें पद का मान और बीस प्लस एक यानी इक्कीसवें पद का मान, है ना। तो नेक्स्ट लाइन में यही लिखेंगे, क्या लिखेंगे कि एक बटे में कितना दो, क्या लिखेंगे बीसवें पद का मान, है ना, क्या लिखेंगे बीसवें पद का मान, पद का मान प्लस यहां पर क्या हो जाएगा बीस एक इक्कीस ना, तो लिखेंगे क्या इक्कीसवें पद का मान, इक्कीसवें पद का मान, पद का मान, है ना। अब बताइए यहां पर समझने वाली बात क्या है, बीसवां पद और इक्कीसवां पद किस में आएगा, ये बाउंड्री क्या है चार है, फिर बारह है, बारह से आगे जाएंगे तो इसमें चौबीस आएगा, इसी में क्या होगा बीस भी होगा, इसी में क्या होगा इक्कीस भी होगा, इसी वाले में। देखिए समझिएगा, हमारे कहने का मतलब इसी वाले संचयी बारंबारता में, इसी संचयी बारंबारता में भी क्या होगा इक्कीस होगा और बीस भी होगा इसी में, यानी बीस भी होगा इक्कीस होगा। तो हम लोग कह सकते हैं क्योंकि दोनों पदों, क्योंकि दोनों पद उस स्तंभ में है जिसकी संचयी बारंबारता कितनी चौबीस है, ठीक है चौबीस है। तो चौबीस की जो बारंबारता है संचयी बारंबारता, उसका पद कितना है चौदह है। ध्यान दीजिएगा चौदह है, कितना है चौदह है, यानी संच यहां पर लिख लीजिए एक लाइन चाहे, क्या लिखेंगे क्योंकि दोनों पद, दोनों पद उस स्तंभ में हैं तो अब देखिए क्या हो जाएगा, यहां पर आगे की ओर हम लोग लिख दे रहे हैं, यहां पर देखिएगा बराबर ये हो जाएगा आपका बराबर एक बटे दो, यानी माध्यिका बराबर कितना हो जाएगा, तो बीसवां पद भी कितना होगा, चौदह होगा ना, और इक्कीसवां पद भी कितना हो जाएगा, चौदह हो जाएगा, है ना, यही तो होगा ना, क्यों यही होगा। तो ये बताइए एक बटे दो ये हो जाएगा कितना, चौदह चौदह कितना हो जाएगा, अट्ठाईस, तो अट्ठाईस। अब इसको अब ये हो जाएगा, इसको भाग करेंगे कितना, ये तो ऊपर जाएगा तो भाग माना जाएगा, तो चौदह दूनी कितना हो जाएगा, अट्ठाईस हो जाएगा, है ना। जब इसको हम लोग काटेंगे तो ये हो जाएगा, देखो दो एक कम दो और दो एक कम दो, दो चौके कितना आठ, यानी चौदह दूनी अट्ठाईस होता है। तो हम लोग बोल सकते हैं बराबर कितना आएगा आंसर, चौदह आएगा। कितना आंसर आएगा, चौदह आएगा, ठीक है ना। तो यही पर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। सबसे अधिक बार आने वाले पद को ही बहुलक कहा जाता है। तो हम आपको बता दें यह यूपी board class 8 की मैथ है, dakshata abhyas 15 का क्वेश्चन नंबर 4 हम ले रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 4 का जो ये लिखा गया है कि निम्नलिखित आंकड़ों का बहुलक ज्ञात कीजिए, तो बताइए 1 3 5 5 5 4 6 में बहुलक क्या होगा। आप लोग खुद देखकर बता सकते हो कितना होगा बहुलक, 5 होगा। यानी कि जिस पद की बारंबारता सबसे अधिक होगी वही बहुलक कहलाएगा, है ना। तो देखो 5 इसमें ज्यादा बार आया हुआ है ना, देखो 1 2 3, 3 बार 5 आया हुआ है, बाकी जो है ऐसी कोई संख्या नहीं है, ऐसा कोई पद नहीं है जो अधिक बार आया हो। तो 5 एक ऐसा पद है, एक ऐसा संख्या है जो अधिक बार आया हुआ और 3 बार आया हुआ है, तो बहुलक कह लेंगे 5 होगा, है ना। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 4 का 2 वाला पार्ट, ठीक है, 2 4 6 3 4 3 4 4 7 2 में अगर देखा जाए कि इस वाले क्वेश्चन में बहुलक कितना होगा, तो आप लोग बताओ कितना, 4। क्यों 4 होगा, क्योंकि 4 की बारंबारता सबसे अधिक है। देखिए 4 यहाँ पे है, 1 4 2 3 4, नहीं 4 कितनी बार आया है, 4 कितनी बार आया है, 4 टाइम्स आया है, इसलिए हम लोग कह सकते हैं बहुलक कितना है, 4 है। अब 4 का थर्ड वाला पार्ट देखिएगा, 5 7 9 8 7 9 7 7 3 5 2 बहुलक क्या है, आप लोग बताओगे बहुलक कितना होगा, 7 होगा, है ना। किसकी बारंबारता सबसे अधिक है, तो आप लोग बताओगे 7, है ना।
यदि आपको अच्छा लगता है, समझ में आता है, तो आप लोग जो है लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। बहुलक सेवन क्यों आया? क्योंकि सेवन की बारंबारता सबसे अधिक बार आई है। देखिए एक सेवन यहाँ पर है, एक दो तीन चार, यानी सेवन कितनी बार है? फोर टाइम्स आया हुआ है, इसलिए हम बहुलक कह सकते हैं कितना है? सेवन है। यानी कि जिस पद की बारंबारता सबसे अधिक होती है वही बहुलक कहलाता है। देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव में लिखा गया है, विश्व हाथ धुलाई दिवस पर आयोजित प्रतियोगिता में विद्यालय के बच्चों द्वारा साबुन से हाथ धोने में लगा समय सेकंड निम्नलिखित है। ठीक है, लिखा गया है आंकड़ों का बहुलक ज्ञात कीजिए। जिस पद की बारंबारता सबसे अधिक होती है वही बहुलक कहलाता है। देखिए लिखा गया है कितना, देखिए बीस, पच्चीस, बीस, सत्रह, पंद्रह, तेरह, सत्रह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, पच्चीस, बीस, पंद्रह, तेईस में बहुलक क्या होगा बताइए। आप लोग खुद देख के बताओगे, कहोगे बीस जो है सबसे अधिक बार आया हुआ है। देखो एक दो तीन चार, यानी कि बीस कितनी बार आया है? चार बार आया हुआ है। तो हम लोग बोल सकते हैं यानी कि बहुलक क्या होगा? बीस होगा। यानी कि ये सेकंड में है तो हम लोग लिख देंगे कितना सेकंड? बीस सेकंड लिख देंगे। कितना लिखेंगे? बीस सेकंड ही, यही क्या कहलाया जाए? आंसर कहलाएगा। ठीक है, क्योंकि बीस ही वह संख्या है, वह पद है जिसकी बारंबारता सबसे अधिक बार आई है, है ना। क्वेश्चन नंबर सिक्स में लिखा गया है, नीचे दिए गए आयत चित्रों में साठ शिक्षार्थियों का प्राप्तांक विवरण दर्शाया गया है। आयत चित्रों को देखकर निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दीजिए। एक बार हम आपको आयत चित्र दिखा दे रहे हैं, चित्र है, इसी आयत चित्र को देख करके आपको प्रश्नों को उत्तर देना है। ठीक है, आप अपने सामने बुक खोल लीजिए, यही आयत को देखते रहिएगा और क्वेश्चन को अच्छे से हल हो जाएगा। ठीक है, देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स का पहला वाला देखिए, वर्ग विस्तार कितना है। इधर क्या होता है? वर्ग होता है ना, इधर क्या होता है? वर्ग होता है। देखो जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, चालीस से पचास, पचास साठ, साठ से सत्तर, सत्तर से अस्सी, अस्सी से नब्बे ना, नब्बे से सौ। ये क्या है? वर्ग विस्तार है। अर्थात वर्ग विस्तार कितना का अंतर है बताइए। आप लोग देखोगे दस का अंतर, जीरो से दस, दस का अंतर, दस से बीस, बीस से बीस में दस घटाओ कितना आएगा? दस का अंतर, तीस में से बीस घटाओगे दस का अंतर। अर्थात हम लोग बोल सकते हैं वर्ग विस्तार कितना है, तो आप लोग बोलोगे दस होगा। क्यों? क्योंकि दस का ही दस दस जुड़ता जा रहा है, अर्थात दस का ही क्या है? अंतराल है ना। तो हम लोग बोल सकते हैं दस का ही अंतर है, यानी कि वर्ग विस्तार इसमें पूछा जा रहा है ना। तो आप लोग बता दो, क्या बता दोगे इसमें, क्या लिखोगे बताइए। वर्ग विस्तार कितना है, तो आप लोग बताओगे दस का विस्तार है ना। वर्ग विस्तार कितना है? दस का विस्तार है। अब क्वेश्चन नंबर जो है सिक्स का सेकंड क्वेश्चन लिखा गया है, कितने शिक्षार्थियों ने चालीस से कम अंक प्राप्त किए। तो आप लोग देखोगे चालीस से कम अंक प्राप्त, देखो ये प्राप्तांक है, नीचे दिख रहा है, जैसे आप, जैसे कि आपको जो है चित्र दिख रहा है ना, ये सब क्या है? ये प्राप्तांक है। तो प्राप्त यानी चालीस से कम, चालीस से कम प्राप्तांक है, तो तीस होगा, बीस होगा, दस होगा, है ना।
तो जीरो भी होगा। अर्थात चालीस से कम, चालीस से कम मतलब देखोगे तो चालीस से कम कितना होगा, तीस वाला, तो तीस वाला कितना होगा, आठ होगा। फिर बीस वाला कितना होगा, छह होगा। फिर दस वाला कितना होगा, दो और चार के बीच में कितना आएगा, यानी दो के बाद तीन आएगा, तो यहाँ पर तीन भी होगा, है ना, तीन भी होगा। तो जीरो से थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे तो कितना आएगा, एक यहाँ पर आएगा, फिर दो आएगा ना, तो यहाँ पर एक भी जुड़ेगा। तीस नंबर पाने वाले प्राप्तांक कितने लोग हैं, तो आप लोग बताओगे आठ लोग हैं, ठीक है। और बीस से प्राप्तांक पाने वाले बारंबारता कितनी है, तो छह है, यानी छह लोग हैं, है ना। फिर दस प्राप्तांक पर प्राप्तांक पाने वाले लोग कितने हैं, तो आप लोग बताओगे तीन, है ना। फिर कितना, दस वाला कितने, एक है। तो सबको जोड़ दीजिए, ठीक है। तो यही आपको जोड़ना है यहाँ पर। तो आप कैसे लिखोगे, यहाँ पर देखिए, यानी कितने शिक्षार्थी दस से यानी चालीस से कम जो है, कितने शिक्षार्थियों ने चालीस से कम अंक प्राप्त किए, तो पहला कितना था, पहला आठ था, आठ ऐसे लिख लो। फिर कितना था, छः, फिर कितना था, तीन, फिर कितना था, एक ना। तो यही सब जोड़ दो, यानी कितना हो जाएगा, छः तीन नौ, छः तीन, देखिए छः तीन नौ एक दस, दस आठ कितना हो जाएगा, अठारह ना। तो टोटल कितने हैं, यानी कि अठारह, अठारह शिक्षार्थी ऐसे हैं जिन्होंने जो है चालीस से कम अंक प्राप्त किए हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स का थर्ड वाला पार्ट, पचास से साठ के मध्य प्राप्तांक कितने शिक्षार्थियों के हैं, यानी पचास से साठ के मध्य। अब आपको दिखा दे रहे हैं पचास साठ के मध्य, यहाँ पर देखिए ये यही है ना, पचास से साठ के मध्य, यानी पचास से साठ के मध्य प्राप्तांक शिक्षार्थी कितनी संख्या कितनी है बताइए हमें। मतलब ये वाला वर्ग देखिए पचास साठ वाला, ये वाला वर्ग देखिएगा या ये वाला, ठीक है ना। इसके सामने की संख्या कितनी है, बारंबारता कितनी है, बारह है ना। तो आप लोग बताओगे कितना है, बारह है, है ना। कितने हैं, नहीं पचास से साठ। अब यहाँ पर लिख दीजिए यहीं पर कि पचास से साठ के मध्य प्राप्त शिक्षार्थियों के हैं, तो आप लोग बताओ कितने, बारह हैं, ठीक है, बारह के। पचास से अधिक, पचास से अधिक अंक प्राप्त करने वाले कितने शिक्षार्थी हैं, तो पचास से अधिक आप बस समझिएगा, पचास से अधिक मतलब ये देखिएगा इसमें लिखा गया है कि पचास से अधिक अंक प्राप्त करने वाले शिक्षार्थी कितने हैं, तो पचास यही हो गया। इससे अधिक, इससे अधिक मतलब समझ रहे हैं ना, पचास से कितना हो जाएगा, साठ वाला भी लेंगे, साठ फिर सत्तर फिर अस्सी नब्बे फिर सौ तक लेंगे, ठीक है ना। एक पचास से साठ जो है, पचास से साठ प्राप्तांक शिक्षार्थियों की संख्या कितनी है, बारह है। अब इसको लिख लो, बारह लिख लो। फिर साठ से सत्तर, देखो साठ से सत्तर प्राप्तांक शिक्षार्थियों की संख्या कितना है, तो आप लोग बताओगे आठ है। तो साठ से सत्तर कितने हैं, तो यही देखो ये रेखा कहाँ जा रही है, आठ पे जा रही है, तो आठ हो गए। अब से सत्तर से अस्सी कितने हैं, सत्तर से अस्सी प्राप्तांक शिक्षार्थियों की संख्या कितनी है, तो आप लोग देखोगे यहाँ पर चार आ रहा है, चार है ना। अब अस्सी से अस्सी से नब्बे, देखो अस्सी से नब्बे जो है प्राप्तांक शिक्षार्थियों की संख्या कितनी है, तो आप लोग बताओगे यहाँ पर कितना आ रहा है, देखो अस्सी से नब्बे कितने हैं, यहाँ पर ये रेखा ऐसी गई है ना, कितने हैं, दो है।
ठीक है, आप देखो नब्बे से सौ, नब्बे से सौ प्राप्तांक शिक्षार्थियों की संख्या कितनी है, तो ये रेखा ऐसे खींचोगे तो यहाँ पर आएगा एक पे आएगा, कितने पे आएगा, एक पे आएगा। तो यही सब संख्या आपस में जुड़ जाएंगे। तो अब यही पर हम लिखने चल रहे हैं। अभी तक जो आपने समझा वही पर लिख दीजिए, यानी पचास से अधिक अंक प्राप्त करने वाले शिक्षार्थियों की संख्या कितनी है, तो पहले कितना लिखोगे बारह, फिर कितना आठ, फिर कितना चार, उसमें देख लीजिएगा, ठीक है, चार फिर दो फिर प्लस वन, ठीक है ना। तो अब इन्हीं को सबको जोड़ लो, ठीक है, आठ चार बारह, बारह एक तेरह, तेरह दो कितना हो जाएगा पंद्रह, अब पंद्रह बारह कितना हो जाएगा बताइए, पंद्रह बारह कितना हो जाएगा, तो हो जाएगा सत्ताईस, कितना हो जाएगा सत्ताईस, ट्वेंटी सेवन, ठीक है ना, ट्वेंटी सेवन यही आंसर है इसका, ठीक है, ओके। अब नेक्स्ट क्वेश्चन लेने चल रहे हैं, देखिए सिक्स का फिफ्थ वाला पार्ट। कहा जा रहा है कि दस से अधिक, देखो साफ साफ देखो, दस से अधिक तथा तीस से कम, देखो दस से अधिक तथा तीस से कम कम प्राप्तांक वाले कितने शिक्षार्थी हैं। क्वेश्चन एक बार फिर से पढ़िए, दस से अधिक तथा तीस से कम प्राप्तांक वाले कितने शिक्षार्थी हैं। अब आपको दिखा दे रहे हैं दस से अधिक, बात समझना, देखो यानी दस से अधिक और तीस से कम, यानी इससे इससे अधिक और तीस से कम, दस से अधिक और तीस से कम मतलब यही आएगा, है ना। तो अब इससे अधिक मतलब क्या होगा बताइए, इससे अधिक जब हम लोग करेंगे तो दस से बीस के जो प्राप्तांक शिक्षार्थियों की संख्या कितनी होगी, तीन होगी। देखिए दो और चार के मध्य कितनी होगी, तीन होगा। अब कहा जा रहा है इससे तीस से कम हो, यानी कि तीस से कम होने चाहिए, और तीस से कम कितना होगा बताइए, अब बीस से और तीस के बीच में कितने होंगे, तो छह लोग होंगे ना। बीस से तीस प्राप्तांक शिक्षार्थियों की संख्या कितनी होगी, तो छह होगा, यानी कि छह और तीन कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा टोटल ना। तो यही लिख दीजिए आप, ठीक है। तो यही पर लिखना है आपको, कितना लिखना है कि छह और प्लस कितना तीन, कितना हो जाएगा टोटल, छह और तीन कितना हो जाएगा नौ, ठीक है। तो यदि आपको question number seven eight nine ten eleven twelve में क्वेश्चन देखना है तो वीडियो के एंड में आपके सामने जो वीडियो दिख रही है कॉर्नर में, ठीक है, इस पर क्लिक करके आप लोग पूरा इसका सोल्यूशन देख सकते हैं। चलते चलते बस आपको इतना ही कहेंगे कि जाते जाते बस एक लाइक और एक शेयर करके जाइएगा। धन्यवाद।